नमस्कार, Hindi Animation Tutorial में Autodesk Maya Tutorials Part 20 का स्वागत है। इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम Duplicate Options के बारे में चर्चा करते हैं। Duplicate Options के बारे में जानना बेहद ज़रूरी है क्योंकि मॉडलिंग करते वक्त हमें काफ़ी चीज़ों को डुप्लीकेट करना पड़ सकता है। खास करके एनवायरनमेंट मॉडलिंग में हम दरवाजे, खिड़कियाँ, वो सारी चीज़ें जो बनाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम कुछ ऑप्शंस को स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एक क्यूब क्रिएट करता हूँ और फिर कीबोर्ड पे एक बार कंट्रोल डी प्रेस करके इस ऑब्जेक्ट को मूव करता हूँ। कंट्रोल डी एक बार प्रेस कर छोड़ दे, उसे होल्ड कर ना रखे। अगर मुझे इस ऑब्जेक्ट का इसी तरह से डुप्लीकेशन जारी रखना है तो मुझे सिर्फ कीबोर्ड पे शिफ्ट डी प्रेस करना है। अगर इसी कमांड को हमें मेनू में से अप्लाई करना है तो एडिट मेनू में से duplicate विद ट्रांसफॉर्म पे आप क्लिक करें। अगर हमें रो duplicate बनाना है जैसे कि रास्ते का डिवाइडर वगैरह, तो शिफ्ट डी कमांड को यहाँ पे रिपीट करते रहना। अब दूसरा Duplicate ऑप्शन है Duplicate Special. तो सबसे पहले इस क्यूब को सिलेक्ट करते हैं। अब एडिट मेनू में से हमें Duplicate Special के ऑप्शन बॉक्स पे क्लिक करना है। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट ऑप्शंस है, उनके बारे में पता करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कॉपी और इंस्टेंट के बारे में। सिर्फ कॉपी करने से एक नया ऑब्जेक्ट कॉपी हो जाता है और इंस्टेंट से एक नया ऑब्जेक्ट कॉपी होगा जो ओरिजिनल ऑब्जेक्ट पे चेंजेस करने से प्रभावित हो जाता है। जैसे कि हम ओरिजिनल ऑब्जेक्ट पे कुछ एडिटिंग करते हैं तो वो रियल टाइम इंस्टेंट ऑब्जेक्ट पे अप्लाई होती है। इसी के साथ हम ट्रांसलेट, रोटेट और स्केल एट्रीब्यूट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इंस्टेंट के साथ ही हम इन सब का उपयोग जान लेते हैं। तो geometry टाइप में मैं इंस्टेंट को सिलेक्ट करता हूं और मैं इसको हर डायरेक्शन से 50% स्केल डाउन करता हूं। इसलिए मैं यहाँ पे तीनों फील्ड में स्केलिंग वैल्यू 0.5 कर रहा हूँ। ठीक है, अब आगे बढ़ते हुए मैं इसे एक्स डायरेक्शन में मूव करना चाहता हूँ। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो, ये जो लाल एरो है इस डायरेक्शन, जो एक्स डायरेक्शन है वो, इसे हम मूव करते हैं 10 यूनिट्स। ठीक है, और हमेशा याद रखिएगा पहला घर एक्स है, दूसरा वाई और तीसरा z। ठीक है, तो वाई एक्सेस में इसको कुछ रोटेशन वैल्यू भी देते हैं। जैसे हम यहाँ पे इसको 45 डिग्री में रोटेट करते हैं। चलो अप्लाई कर देखते हैं। ठीक है, तो हम देख सकते हैं कि ये क्यूब 10 यूनिट्स एक्स एक्सेस में फॉरवर्ड है, वाई एक्सेस में 45 डिग्री रोटेट है और ओवरऑल 50% स्केल डाउन है। अब हम ओरिजिनल ऑब्जेक्ट को एडिट कर देखते हैं। इसलिए मैं ओरिजिनल ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कर उस पर राइट क्लिक करके मार्किंग मेनू से वर्टेक्स मोड में स्विच हो जाता हूं और एक वर्टेक्स को सिलेक्ट कर मूव कर लेता हूं। तो आप देख सकते हो कि Duplicate इंस्टेंट ऑब्जेक्ट पे उसका सीधा असर हो रहा है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हुए Duplicate Special के और एक ऑप्शन के बारे में जान लेते हैं। इसके लिए मैं स्पेस बार की मदद से ऑर्थोग्राफिक टॉप व्यू में स्विच होता हूं। अब यहाँ पे हम एक स्पीयर का निर्माण करते हैं। इसके लिए हम पॉलीगॉन शेल्फ में से एक स्पीयर यहाँ पे ड्रॉ करते हैं। जब Duplicate Special होता है तो सॉफ्टवेयर इसके पिवट पॉइंट की पोजीशन भी भाप लेता है। मानो कि हमें इस स्पीयर को एक सर्कुलर पोजीशन में डुप्लीकेट करना है, जैसे कि क्लॉकवाइज, और वो भी इस ग्रिड के 000 सेंटर के इर्द गिर्द। तो इसके लिए पहले तो हम Duplicate Special की सारी ऑप्शंस रीसेट करते हैं और फिर वाई एक्सिस में इसे 45 डिग्री रोटेट करने का कमांड सेट करते हैं और इसके साथ ही number of copies seven set करते हैं। ठीक है, geometry टाइप हम इंस्टेंट सिलेक्ट करते हैं। ठीक है, तो अभी हम इन सेटिंग्स को अप्लाई करते हैं। ओके, ऑब्जेक्ट तो duplicate हो चुका है, पर जैसे हमने प्लान किया था वैसे नहीं। तो यहाँ पे हम कंट्रोल सी अंडू करते हैं और इस ऑब्जेक्ट का पिवॉट पॉइंट इंसर्ट की के मदद से ग्रिड के सेंटर में मूव करते हैं। इंसर्ट की और एक बार प्रेस कर इसकी पोजीशन पक्की करें और फिर Duplicate Special वाली हमारी कमांड्स अप्लाई कर देखते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि स्पीयर के duplicate इंस्टेंट सर्कुलर पोजीशन में यहाँ पे सेट हो चुके हैं। तो यहाँ पे हमारा लेक्चर समाप्त होता है। अगर आपको ये लेक्चर यूजफुल लगा तो जरूर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब नेक्स्ट लेक्चर में देखते हैं स्कल्प्ट geometry टूल। इनके बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में विस्तार से जान लेंगे, लेकिन इसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना होगा। Hindi Animation Tutorial के साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।